आज हम पढ़ेंगे टेंथ क्लास की exercise5point3 का क्वेश्चन नंबर थ्री का पार्ट नंबर फोर। तो आइए जानें क्वेश्चन हमसे क्या कह रहा है। क्वेश्चन ने हमसे कहा है एक एपी में A three is equal to fifteen और S ten is equal to one twenty five दिया है, डी और ए टेन ज्ञात कीजिए। तो आइए सॉल्यूशन से पहले थोड़ा इसका बेसिक फॉर्मूले के बारे में जान लेते हैं, जिसमें हमारे पास होता है A N minus A N minus one. मतलब ये कि डी निकालने के लिए हम क्या करते हैं, बाद वाले पद में से हम उसके जस्ट पहले वाला पद माइनस कर देते हैं। ए एन के लिए हमारे पास में रूल होता है A plus N minus one into D, और एस एन के लिए हमारे पास में रूल होता है N upon two into A plus A N, या फिर एस एन का सेकंड वाला रूल होता है N upon two into two A plus N minus one into D. ये इसका सेकंड वाला रूल होता है। तो हमें क्या करना है, इन्हीं फॉर्मूलों को यूज़ करके इन क्वेश्चनों को सॉल्व करना है। तो आइए देखें सॉल्यूशन क्या होगा। क्या होगा सॉल्यूशन में हम सबसे पहले क्या लिखेंगे, सॉल्यूशन में हम सबसे पहले वो लिखेंगे जो हमें दिया हुआ है। इसमें हमें ए थ्री दिया हुआ है जो कि है फिफ्टीन। ए थ्री हमारे पास क्या होता है, A plus N minus one into D, जो कि कितना है इक्वल में फिफ्टीन। अब ए तो हमारे पास है नहीं तो ए का ए रहेगा, एन हमारे पास में कितना है three minus one into D का डी रहेगा, इक्वल में फिफ्टीन का फिफ्टीन। अब हमें क्या करना है, इससे सॉल्व करना है। सॉल्व करेंगे तो देखो यहाँ ये क्या हो जाएगा, ए प्लस थ्री में से वन जाएगा तो बचेगा टू और डी का डी रहेगा, इक्वल में फिफ्टीन का फिफ्टीन रहेगा। टू डी यहाँ प्लस का इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो ए की वैल्यू हो जाएगी फिफ्टीन माइनस टू डी। हमने इसी को ले लिया इक्वेशन नंबर वन। अब हमें आगे क्या करना है, आगे हमें जो दिया है हम उसको रखेंगे। जैसे कि यहाँ पर हमें अब क्या दिया है, एस टेन दिया है, जिसके लिए जिसकी वैल्यू हमारे पास कितनी है वन ट्वेंटी फाइव। एस टेन के लिए फॉर्मूला क्या होगा, N upon two into two A plus N minus one into D equal में कितना है वन ट्वेंटी फाइव। अब हमें करेंगे इसे सॉल्व करेंगे। सॉल्व अब हमें क्या करना है, इसे सॉल्व करना है। सॉल्व में हम क्या करेंगे, एन की वैल्यू को रखेंगे जो कि हमारे पास में कितनी है टेन, अपॉन में टू का टू रहेगा। ठीक है, इसमें हम क्या करेंगे, टू का टू रहा, ए की जगह ए की वैल्यू रख देंगे ये fifteen minus two D plus का प्लस, एन की जगह आ जाएगी एन की ये value ten minus one into D की जगह पर डी रहेगा, इक्वल में कितना है हमारे पास में ये वन ट्वेंटी फाइव। इसे हमें सॉल्व करना है, टेन की टू से डिवाइड करेंगे तो आ जाएगा कितना फाइव। अब हम इसे सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, टू की फिफ्टीन से मल्टीप्लाई होगी तो थर्टी माइनस टू की टू डी से मल्टीप्लाई होगी तो हो जाएगा कितना फोर डी, प्लस का प्लस टेन में से वन माइनस होगा तो बचेगा कितना नाइन डी इक्वल में हमारे पास में कितना है ये वन ट्वेंटी फाइव। अब हमें इसे सॉल्व करना है। सॉल्व करेंगे तो ध्यान देना यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, नाइन डी प्लस का है और फोर डी माइनस का है, तो प्लस के नाइन डी में से माइनस का फोर डी जाएगा तो बचेगा हमारे पास में कितना, फाइव डी। किसका लेकिन प्लस का, क्यों, क्योंकि प्लस का नाइन डी बड़ा है। अब यहाँ ये कितना है थर्टी, तो ये ऐसे का ऐसे ही रहा। ये जो फाइव इधर मल्टीप्लाई में था वो इधर आ जाएगा इसके किस में, डिवाइड में, डिवाइड में जाएगा तो यहाँ ये हो जाएगा। अब इसमें हमें क्या करना है, ये थर्टी प्लस का इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो देखो वन ट्वेंटी फाइव की फाइव से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, और थर्टी यहाँ प्लस का इस साइड आएगा तो माइनस का हो जाएगा, तो यहाँ हमारे पास इस साइड क्या बचेगा फाइव डी। अब ये फाइव डी बचा है तो इधर ये क्या हो जाएगा, जब हम थर्टी में से ट्वेंटी फाइव को घटाएंगे तो बचेगा कितना, माइनस का फाइव। यहाँ ये जो है फाइव डी ये निकल के आ गया कितना, माइनस का फाइव। अब यहाँ फाइव ये मल्टीप्लाई में इस साइड आएगा तो यहाँ डी की वैल्यू क्या आ जाएगी, ये माइनस का फाइव डिवाइड बाई फाइव, तो यहाँ हम डिवाइड करेंगे इसकी फाइव से फाइव की, तो यहाँ पर आ जाएगा माइनस का वन। तो डी हमारे पास में निकल के आ गया कितना, माइनस का वन। तो आइए देखें इसका सोल्यूशन आगे क्या होगा। अब देखो हमें क्या करना है, हमें जो है ए की वैल्यू मिली थी यहाँ पर समीकरण फर्स्ट में, तो हम क्या करेंगे ए की वैल्यू निकालेंगे जो कि हमारे पास क्या था फिफ्टीन माइनस टू डी। ये आया कहाँ से, समीकरण फर्स्ट से। अब यहाँ पर अगर हम देखें तो ये फिफ्टीन तो ऐसे का ऐसे ही रहेगा, माइनस का माइनस टू भी टू रहेगा, और डी की वैल्यू यहाँ से आ जाएगी हमारे पास क्या, माइनस का वन। अब हमें इसे सॉल्व करना है, सॉल्व करेंगे तो यहाँ ये क्या हो जाएगा फिफ्टीन और माइनस की माइनस से मल्टीप्लाई होगी तो प्लस का, और टू की मल्टीप्लाई वन से होगी तो आ जाएगा टू। तो यहाँ पर ये जो हमारे पास ए की वैल्यू निकल के आई है वो कितनी है, सेवनटीन। अब हमें क्या करना है आगे, अब हमें जो है ए टेन फाइंड करना था। ए टेन ज्ञात करने के लिए हम क्या करेंगे, इसका रूल लगाएंगे A plus N minus one into D, जिसमें हमारे पास ए की वैल्यू मिल गई कितनी सेवनटीन प्लस एन हमारे पास कितना है यहाँ पर टेन माइनस वन, डी हमारे पास क्या है माइनस का वन, डी हमारे पास है माइनस का वन। अब हमें क्या करना है, इसे सॉल्व करना है, तो ये सेवनटीन ऐसे का ऐसे ही रहा, टेन में से वन को माइनस करेंगे तो आ जाएगा कितना नाइन, और माइनस का ये वन मल्टीप्लाई में ऐसे का ऐसे ही रहेगा। इसे सॉल्व करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये सेवनटीन ऐसे का ऐसे ही रहा, प्लस की माइनस से मल्टीप्लाई होगी तो माइनस का नाइन, और सेवनटीन में से नाइन को माइनस करेंगे तो आ जाएगी हमारे पास ए टेन की वैल्यू एट। तो यही हमारा इसका आंसर है। तो आज की वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ में नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।